हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? और आई होप आप सभी की cits की काउंसलिंग अच्छे से हो गई होगी। बहुत सारे स्टूडेंट्स को सीट मिल चुकी है, चाहे वो कानपुर हो, फिर चाहे देहरादून हो, मुंबई हो या फिर चेन्नई हो। बहुत सारे स्टूडेंट्स को सीटें नहीं मिली हैं, लेकिन बहुत सारी सीटें खाली भी हो चुकी हैं। इसके बारे में आज हम थोड़ा सा आपसे डिस्कस करेंगे कि कहाँ कहाँ पे सीटें बची हुई थी और mopup राउंड के बाद भी कुछ सीटें यहाँ पे बच गई हैं। ठीक है, तो जैसे ही यहाँ पे जाएंगे तो ये हमारी निमी ऑनलाइन एडमिशन की आपकी वेबसाइट, इस पे ही आपका सारा डेटा डेटा जो होता है डेली टू डेली अपडेट रहता है। यहाँ पे देखिए, अगर किसी को अपना स्टेटस जानना हो कि उसको काउंसलिंग हुई है, उसकी काउंसलिंग नहीं हुई है, या उसका सीट जो है कंफर्म हुई है, उसने एडमिशन ले लिया है, जैसे उस, क्योंकि यहाँ पे था कि आपको अपने नियरेस्ट एनएसटीआई में जाना है, वहाँ पे एडमिशन कराना है, और आपका किसी भी एनएसटीआई में जहाँ पे भी आपकी काउंसलिंग के लिए अप्लाई किया था वहाँ पे आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर आपको ये चेक करना है कि हमारा एडमिशन हुआ है या नहीं हुआ है, कहाँ पे हुआ है, तो यहाँ पे क्लिक here पे आप क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि आपका एडमिशन हुआ है या कौन से एनएसटीआई में हुआ है, या अलॉटमेंट लेटर भी आप यहाँ से निकाल सकते हैं। दूसरे आते हैं यहाँ पे ये काउंसलिंग का लिंक जो है वो खुला हुआ है उन कैंडिडेट्स के लिए जो थर्ड राउंड की काउंसलिंग हुई थी उसके उन कैंडिडेट्स के सीट ट्रांसफ़र के लिए, जिन्होंने सात तारीख को यानी सेवन जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन को काउंसलर ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई किया था। उनका अलॉटमेंट यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि उनका अलॉटमेंट हुआ था या नहीं हुआ था। ठीक है, फिर ये mopup राउंड है नौ वन टू थाउजेंड ट्वेंटी वन को क्लोज, mopup राउंड भी आपका क्लोज हो गया है आज के ही दिन पे, यानी कि आज नौ दो हज़ार इक्कीस है, आज के दिन पे कंप्लीट हो गया है आपका mopup राउंड। mopup राउंड में जितनी भी रिमेनिंग सीट्स थी उनका एक शेड्यूल डाल दिया गया था कि कहाँ पे कितनी सीटें आपकी बची हुई हैं। इसके अकॉर्डिंग क्या करना था, स्टूडेंट्स को ये फॉर्म अप्लाई करना था ऑनलाइन और ऑनलाइन ही फ़ीस कटानी थी। ठीक है, ऑनलाइन ही फ़ीस पे करनी थी। जिसके बाद यहाँ पे देखिए, मैं इसको ओपन कर देता हूँ, ये कहाँ कहाँ पे कितनी सीटें थी ये सब आपकी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो मेनली अगर बात करें बाकी ट्रेड्स में, जैसे आई टी ओ टीज़ जो होते हैं, गवर्नमेंट हैं जो नए बने हैं, government of Madhya Pradesh, government of Orissa, तो मध्य प्रदेश में काफ़ी सारी सीट्स जो हैं बच गई हैं। यहाँ पे देख सकते हैं वैकेंट सीट यहाँ पे दिखाई दे रही हैं एमपी में, लेकिन लखनऊ में या फिर कानपुर की बात करें तो एक भी सीट यहाँ पे नहीं बची हुई है। और अगर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो सीट बच गई हैं वो एसटी की बच गई हैं, फिर वो कहीं की भी हो। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं आप, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन की बेंगलोर में दो सीटें बची हुई हैं। इस तरह से मैंने अभी चेक किया है, आप भी ये चेक कर सकते हैं, बहुत सारी सीटें बच गई हैं एन एस टी कैटेगरी की। जो एस टी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनकी सीटें यहाँ पे बच गई हैं, यानी कि उनके यहाँ पे एडमिशन नहीं हुए हैं। ठीक है, तो बैक चलते हैं।
तो यहाँ पे हम देख रहे हैं हमारी काउंसलिंग तो कंप्लीट हो गई, अब क्या आगे प्रोसेस है। अब आपको वेट करना है एक नोटिफिकेशन आने का। जो नोटिफिकेशन होगा उसमें ये आपको बताया जाएगा कि आपके कॉलेज कब से एक्सेप्ट हो रहे हैं, मतलब खुल रहे हैं, ठीक है। और उस डे को क्या करना होगा, आपको कुछ अपने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स यानी कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी लेके जाने होंगे। जैसे आपके जो डॉक्यूमेंट जो डॉक्यूमेंट आपके वेरीफाई हुए हैं आपके नियरेस्ट एन में, सेम डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने होंगे वहाँ पे अपने कॉलेज में, ठीक है। वहाँ पे जाते ही वहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई होंगे। डॉक्यूमेंट वेरीफाई होने के बाद आपको स्लिप मिल जाएगी। स्लिप मिलने के बाद फिर आपकी बायोमेट्रिक हो जाएगी। बायोमेट्रिक का मतलब आपकी ऑनलाइन अटेंडेंस अब लगेगी। और जब से आप, एक कन्फ्यूज़न रहता है कि हमारी बायोमेट्रिक अटेंडेंस, जैसे ये सेशन तो जनवरी में शुरू होगा, ठीक है, 2021 में शुरू होगा, लेकिन इसको माना बीस इक्कीस जाएगा और एग्ज़ाम भी आपके जुलाई में, जुलाई अगस्त साइड में हो जाएंगे। तो बहुत सारे students का डाउट होगा कि इसमें 85% जो है अटेंडेंस मांगी जाती है, तो 85% अटेंडेंस कैसे देंगे, तो 85% अटेंडेंस कहाँ से काउंट की जाएगी। ये भी काउंट होता है कि लोग सोचते हैं कि जुलाई ट्वेंटी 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 से शुरू होगा या सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी से ट्वेंटी वन तक शुरू होगा, ऐसा कुछ नहीं है। जब आप वहाँ पे एंटर करेंगे, ठीक है, जब आप वहाँ पे एंटर करेंगे, ऑनलाइन तो आपकी लगेगी ही, बायोमेट्रिक तो होगी ही, साथ में आपकी रजिस्टर पे भी अटेंडेंस अभी चढ़ाई जाएगी, बिकॉज़ ये एक ऐसा ऐसा ईयर है जिसमें बायोमेट्रिक को कंपलसरी करना अलाउ नहीं किया जा सकता, बिकॉज़ ऐसा होता भी है और हुआ भी है कई बार। 2019 की बात है जिसमें मान्य कर दिया गया था बायोमेट्रिक को, लेकिन जो 85% जो है वो कॉलेज से ही भेजी गई थी कि हाँ इस बच्चे, इस students की 85% कंप्लीट है। तो वो आपकी अटेंडेंस जो लगने वाली है वो रजिस्टर पर ही लगने वाली है, कहीं अभी बायोमेट्रिक नहीं लगेगी, सिर्फ बायोमेट्रिक लगेगी, एंजॉय कीजिएगा आराम से, लेकिन वो बायोमेट्रिक आपकी वैल्यू नहीं मान्य होगी। तो मेनली आपका साइन करना ही होंगे आपको रजिस्टर में। तो इस तरह से आपकी अटेंडेंस कंप्लीट होगी और उसका ही 85% देना होगा, ठीक है, यानी कि पूरे छः महीने का 85% देना होगा जब जब आपके कॉलेज खुलेंगे, उसका 85 वो तो आराम से आप कंप्लीट कर लेंगे। 85 में भी अगर आपके 75 भी होते हैं फिर भी आपको एग्ज़ाम देने को मिलेगा, कोई टेंशन नहीं है, और उससे भी कम होता है फिर भी आपको एग्ज़ाम देने को मिलेगा ही मिलेगा, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आपकी सारी काउंसलिंग कंप्लीट हो गई है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। और अगर कोई प्रॉब्लम हुई है किसी भी students को तो कमेंट करिएगा, कोई भी सॉल्यूशन होगा तो हम आपको ज़रूर प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। आई होप आपका कॉलेज जो है अच्छा मिला हो और आपके बेटर फ्यूचर के लिए हम कामना करते हैं। Thank you guys and thank you students. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियोस में, जिसमें हम आपको cits के जो भी आपके ट्रेड्स, ट्रेड अकॉर्डिंग आपके सब्जेक्ट होते हैं, जैसे आपका एक तो होता है I T, एक तो आपके दो तो रहते हैं आपके ट्रेड के अकॉर्डिंग, जिसमें आपका थ्योरी होती है, ठीक है, ट्रेड थ्योरी, ट्रेड प्रैक्टिकल, और एक होता है पीओटी, प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग। तो प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग और ट्रेड थ्योरी, ट्रेड थ्योरी तो हम पढ़ा देंगे आपको ऑनलाइन, ठीक है, क्योंकि ऑनलाइन ही मेनली आपका यहाँ पे सबसे ज़्यादा पढ़ने वाले हैं आप। फिर ट्रेड थ्योरी में कहाँ से क्या आएगा वो सारा चीज़ें हम देखेंगे ट्रेड थ्योरी के बाद। और फिर उसके बाद हम, क्योंकि ट्रेड थ्योरी में कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस टाइप में भी आप, आप बनाएंगे क्वेश्चंस, पेपर आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे, गाइडेंस हमारा पूरा रहेगा। तो साथ में जुड़े रहिएगा और सारे students को ये इन्फॉर्म कर दीजिएगा। तो बाकी एंजॉय कीजिए कुछ दिन, फिर उसके बाद हम जल्दी ही शुरू करने वाले हैं। अभी हमारा थोड़ा सा काम बचा हुआ है, उसको कंप्लीट कर लेते हैं। फिर उसके बाद हम ट्वेंटी के करीब में अपना सिलेबस शुरू कर देंगे, जिसमें हम ट्रेड थ्योरी पढ़ाएंगे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस की, ठीक है। तो आई होप आप अच्छे से रहेंगे और अपने कॉलेज में एंजॉय करें। थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।